Treatment of pica, uh, pharmacological and behavioral therapy. So we will see कि फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट के अंदर मोस्टली जो डॉक्टर्स हैं वो क्या स्ट्रैटेजीज यूज़ करते हैं। बेसिकली uh, चूँकि बच्चे के अंदर ये कहा जाता है कि मिनरल्स की और विटामिन्स की या रेड ब्लड सेल्स की जो है वो डेफिशिएंसी होती है, ठीक है। तो इसलिए जो फर्स्ट लाइन ऑफ एक्शन होता है डॉक्टर्स का वो क्या होता है कि वो न्यूट्रिशनल जो सप्लीमेंट्स हैं वो उनको प्रोवाइड करते हैं, जिसके हेल्प से उनकी जो आयरन डेफिशिएंसी है, जो उनके विटामिन की डेफिशिएंसीज़ हैं या हीमोग्लोबिन की जो डेफिशिएंसी है वो जो है वो पूरा हो सके। अगर हीमोग्लोबिन का लेवल जो है वो लो है तो वो दोबारा से मेंटेन हो सके। इसी तरह अगर वो आ, किसी ऐसे प्रॉब्लम के साथ आए हैं कि जिसके अंदर उनको एब्डोमिनल पेन है या कोई और किसी किस्म का इन्फेक्शन उनकी बॉडी में हो गया है या स्टमक में क्रैम्प्स हैं या पेन है, तो उसके लिए मेडिकेशन जो है वो आमतौर पर डॉक्टर स्टार्ट कराते हैं, जिसके अंदर एंटीबायोटिक्स जो हैं वो बच्चों को दी जाती हैं ताकि जो उनका सिस्टम है वो बेटर हो सके और इम्प्रूव कर सके। डॉक्टर्स ने ये मेडिसिन्स देनी होती हैं या इस चीज़ के बारे में डिसाइड करना होता है। Being a psychologist what you can do, we can use the behavioural intervention. Again there is a range of behavioural intervention, हम उनमें से कुछ जो हैं वो हम डिस्कस करेंगे। उसमें नंबर वन जो है वो है डिफरेंशियल रीइंफोर्समेंट। डिफरेंशियल रीइंफोर्समेंट का मतलब ये है कि हम बच्चे का वो बिहेवियर जिसमें वो पीका बिहेवियर शो नहीं कर रहा होगा उसे रीइंफोर्स करेंगे। यानी अगर वो डर्ट नहीं खा रहा और वो हेल्दी डाइट ले रहा है, जिस तरह बनाना खा रहा है, तो हम उसके उस बिहेवियर को प्रेस करेंगे। तो इस तरह जब हम उसकी डिफरेंशियल रीइंफोर्समेंट करेंगे डिफरेंट बिहेवियर की, तो वो ये चीज़ लर्न कर लेगा कि कौन सा बिहेवियर जो है वो सोशली डिज़ायरेबल है। Then discrimination training, some time children are unable to discriminate कि कौन सा फूड जो है वो हेल्दी है और कौन सा फूड जो है वो अनहेल्दी है। तो हम उनको इन रेफरेंस टू न्यूट्रिशंस हम उनको ये भी एजुकेट करेंगे कि कौन सा फूड जो है वो हेल्दी है जो उन्होंने खाना है और कौन सा फूड जो है वो अनहेल्दी है और उसका कोई भी उनको न्यूट्रिशन न्यूट्रिशनली किसी किस्म का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो डिस्क्रिमिनेशन ट्रेनिंग जो है वो उनको दी जाती है ताकि जब वो फूड को सेलेक्ट करें तो वो वो वाला फूड सेलेक्ट करें जिसमें न्यूट्रिशन वैल्यू मौजूद है। Then we will talk about the over correction. Over correction में क्या करते हैं कि if the child is like involve in the act of pica, तो आप उससे क्या कहोगे कि अगर उसके हाथ गंदे हैं तो आप उससे कहोगे कि उसने जाकर कपड़े चेंज करने हैं, नहाना भी है और उसके बाद अपने कपड़े धोने भी हैं। तो सिर्फ इसकी बजाय कि आप उसे ये कहें कि अपना माउथ वॉश करे या अपने हैंड वॉश करे, we are asking the child for doing a various thing. तो इस तरह जो ओवर करेक्शन है, जब अवर्सिव स्टिमुलस जो है और वो बच्चा इनकाउंटर करेगा और उसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो पॉजिटिव नहीं होंगे, तो ये बहुत हद तक चांसेस हैं कि बच्चा नेक्स्ट टाइम जो है वो इस किस्म की एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होगा। इसी तरह अवर्सिव प्रेजेंटेशन, अवर्सिव प्रेजेंटेशन का मतलब ये है कि हम उस बिहेवियर को कंटिंजेंट कर देंगे कुछ अवर्सिव स्टिमुलस के साथ। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर बच्चा जो है वो वॉल को बहुत ज़्यादा उधर से चीज़ें जो क्ले है उसको उतार के खाता है, तो आप क्या करोगे कि उस जगह पे सॉल्ट लगा दोगे या उधर रेड चिली लगा दोगे, ताकि जब नेक्स्ट टाइम वो वहाँ से उसे पील करके खाने की कोशिश करेगा तो क्या होगा कि वो उस अवर्सिव स्टिमुलस की वजह से it will be less likely कि वो दोबारा से वो चीज़ खाएगा। ठीक है, तो इस तरह के डिफरेंट बिहेवियरल इंटरवेंशंस जो हैं वो यूज़ करके हम कोशिश करते हैं कि जो बच्चा है उसका जो पीका बिहेवियर है उसे हम डिक्रीज़ करें। Thank you.